जय श्री कृष्ण। आज हम बात करेंगे उत्पन्ना एकादशी पर दान की। उत्पन्ना एकादशी पर हमें क्या दान करना चाहिए और किस प्रकार से दान करना चाहिए जिससे कि हमें भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी की विशेष कृपा प्राप्त हो सके और हमारा सोया हुआ भाग्य चमक सके। तो उत्पन्ना एकादशी पर हमें राशि अनुसार इन चीजों का दान करना चाहिए जिससे कि हमारा सोया हुआ भाग्य चमके। धार्मिक मान्यता है कि भगवान विष्णु की शरण में रहने वाले साधकों की सभी मनोकामनाएं अवश्य ही पूर्ण होती है। अतः साधक एकादशी तिथि पर भगवान विष्णु और मां लक्ष्मी की विधिवत पूजा करते हैं। अगर आप भी भगवान विष्णु की कृपा के भागी बनना चाहते हैं तो उत्पन्ना एकादशी पर राशि अनुसार इन चीजों का दान अवश्य करें। सनातन धर्म में एकादशी व्रत का विशेष महत्व बताया गया है। इस दिन जगत के पालनहार भगवान विष्णु की पूजा की जाती है, साथ ही उनके निमित्त उपवास रखा जाता है। इस वर्ष 8 दिसंबर को उत्पन्ना एकादशी है। धार्मिक मान्यता है कि भगवान विष्णु की शरण में रहने वाले साधकों की सभी मनोकामनाएं अवश्य ही पूर्ण होती है। अतः साधक एकादशी तिथि पर भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी की विधिवत पूजा करें और आप भी भगवान विष्णु की कृपा के भागीदार बने। तो उत्पन्ना एकादशी पर राशि अनुसार दान करें। तो आइए बात करते हैं मेष राशि की। तो मेष राशि के जातक को उत्पन्ना एकादशी तिथि पर विधि विधान से भगवान विष्णु की पूजा करना चाहिए और इसके पश्चात गुड़, चिक्की, मूंगफली का दान अवश्य करना चाहिए। उस इस उपाय को करने से घर में सुख समृद्धि आती है। अब बात करते हैं हम वृषभ राशि के जातक की। तो वृषभ राशि के जातक को उत्पन्ना एकादशी तिथि पर स्नान ध्यान के बाद विधिवत भगवान नारायण की पूजा करनी चाहिए। इसके बाद दूध, दही, मिश्री, चावल आदि चीजों का दान करना चाहिए। अब बात करते हैं मिथुन राशि के जातक की। तो भगवान विष्णु का आशीर्वाद पाने के लिए उत्पन्ना एकादशी तिथि पर विधि पूर्वक पूजा करने के पश्चात गौ माता को हरा चारा खिलाना चाहिए। आप गौशाला में धन का दान भी कर सकते हैं। अब बात करते हैं हम कर्क राशि के जातक की। तो उत्पन्ना एकादशी तिथि पर विधि पूर्वक उपासना करने के बाद पूजा के समय विष्णु मंत्र का जाप करना चाहिए। पूजा पूर्ण होने के पश्चात गरीबों के मध्य सफेद रंग की ऊनी चादर का दान करना चाहिए। तब अब हम बात करेंगे सिंह राशि के जातक की। तो सिंह राशि के जातक को भगवान नारायण को प्रसन्न करने के लिए उत्पन्ना एकादशी तिथि पर गुड़ और शहद का दान करना चाहिए। इस उपाय को करने से मंगल दोष का प्रभाव भी कम होता है। अब बात करते हैं कन्या राशि के जातक की। तो श्री हरि विष्णु की कृपा पाने के लिए उत्पन्ना एकादशी तिथि पर कन्या राशि के जातकों को गरीबों के मध्य हरी सब्जियां और हरे रंग के मौसमी फल का दान करना चाहिए।
अब बात करते हैं तुला राशि के जातक की। तो तुला राशि के जातकों को उत्पन्ना एकादशी तिथि पर चावल, चीनी, मिश्री और सफेद वस्त्र का दान करना चाहिए। इस उपाय को करने से कुंडली में शुक्र मजबूत होता है। अब बात करते हैं वृश्चिक राशि के जातकों की। तब भगवान विष्णु की कृपा पाने के लिए उत्पन्ना एकादशी तिथि पर लाल रंग के वस्त्र का दान करना चाहिए, साथ ही लाल रंग की चीजों का भी दान कर सकते हैं। धनु राशि के जातक की बात करें तो धनु राशि के जातक को भगवान विष्णु को प्रसन्न करने हेतु उत्पन्ना एकादशी तिथि पर चना दाल, बेसन, हल्दी आदि चीजों का दान करना चाहिए। ऐसा करने से घर में सुख समृद्धि आती है। अब हम बात करेंगे मकर राशि की। तो मकर राशि के जातक को भगवान विष्णु को प्रसन्न करने हेतु उत्पन्ना एकादशी तिथि पर काले तिल, जौ और अखंडित चावल का दान करना चाहिए। कुंभ राशि के जातक को भगवान विष्णु को प्रसन्न करने हेतु उत्पन्ना एकादशी तिथि पर साबुत उड़द, काले कंबल आदि चीजों का दान करना चाहिए। तब अब हम बात करते हैं मीन राशि की। तो मीन राशि के जातकों को।